आज हम आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं गर्मियों का स्पेशल ड्रिंक, जिसे पीते ही दिमाग और पेट दोनों ठंडा हो जाता है। इसका सीज़न सिर्फ गर्मियों में आता है और ये पीने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ आयशा, आप लोगों का वेलकम है cooking with ApS में। अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इस स्पेशल ड्रिंक को कैसे बनाया जाता है तो आइए देख लेते हैं। हमने यहाँ पर एक बेल ले लिया है और इसे वुड एप्पल भी कहते हैं। आप लोग इसे क्या कहते हैं हमें ज़रूर बताइएगा। इसे हम तोड़ लेंगे। इसका ऊपर का छिलका काफ़ी हार्ड होता है, तो इस तरीके से चारों तरफ से मारते हुए तोड़ लेना है और ये बहुत आसानी से टूट जाता है। आप चाहें तो ज़मीन पर भी इसे तोड़ सकते हैं। तो ये देखिए कितने अच्छे से टूट चुका है और इसे अलग कर लेना है। इसके अंदर जितना भी पल्प है हम इसे निकाल लेंगे। साफ बर्तन एक हमने ले लिया है और जितने भी पल्प है सभी को हम निकाल लेंगे। तो एक चम्मच की मदद से हम निकाल रहे हैं। तो इस तरीके से सारे पल्प को निकाल लेना है। ये देखिए कितने अच्छे से निकल चुका है और जो भी थोड़ा बहुत है उसे भी साफ करके निकाल लेंगे। अब इसमें तकरीबन एक कप पानी ऐड करेंगे। इसे मिक्सर में पीसना नहीं है, इसके अंदर बीज होते हैं तो वो अगर पिस जाएगा तो ये शरबत बहुत ज़्यादा कड़वा हो जाएगा। अगर ये कड़वा हो जाएगा तो शरबत भी कड़वा हो जाएगा, इसलिए इसे हाथों से ही निकालना है। और जितने भी बीज और सन सब बहुत आसानी से निकल जाता है। ये हो गया है तो एक और हम बाउल ले लेंगे और इसमें रखेंगे एक स्टेनर। अब सारे पल्प को इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। अब इसे हिलाते हुए हम सारे जूस को निकाल लेंगे। ये निकल चुका है, लेकिन इसमें और भी पल्प है तो हम इसे फेंकेंगे नहीं। अब जिस बर्तन में हमने बेल को मैश किया था वही बर्तन फिर से ले लेंगे ताकि हमारा ज़्यादा बर्तन भी गंदा ना हो और बेल का शरबत भी बन जाए। तो इसमें हम डालेंगे और डालकर फिर से पानी हम डालेंगे और इसका जितना भी एक्स्ट्रा जूस है निकाल लेंगे। तो ये देखिए इसी तरीके से निकाल लेना है। अब इसका सारा जूस अच्छे से निकल चुका है, तो अब हम इसे भी छान लेंगे। इसे हमने निकाल लिया है तो स्टेनर को हम साइड में कर देंगे। तो इसी तरीके का पल्प हमें तैयार करना है। अब इसमें कोई बीज और कोई भी रेशे नहीं है, बिल्कुल फ्रेश है ये। और देखिए कितना ज़्यादा थिक है। तो हमने एक बेल से चार गिलास शरबत अच्छे से बना लिया है। तो ये बहुत मीठा नहीं होता है, तो इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने जो चीनी ऐड किया है वो चार बड़ा चम्मच किया है। अब इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे।
चीनी बहुत अच्छे से डिज़ोल्व हो चुकी है तो अब हम इसे हटा लेंगे। अब इसमें बाकी की चीज़ें ऐड कर लेते हैं। तो इसमें नींबू का रस ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर आधा नींबू लिया है और पूरा इसका रस डाल देंगे। नींबू डालने से बेल का शरबत और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। और एक चौथाई छोटी चम्मच हमने भुना हुआ ज़ीरा डाल दिया है। अब इसमें हम ठंडा पानी ऐड कर लेंगे ताकि ये और भी ज़्यादा ठंडा हो जाए और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए इसका टेक्सचर। अगर आप बेल का शरबत बनाकर फ़ौरन पी रहे हैं तो इसकी थिकनेस इतना ही रखना है। अगर आपको फ्रिज में रखना है तो ये थोड़ा जम जाता है, तो इसमें और भी पानी ऐड कर सकते हैं और चीनी एक्स्ट्रा डाल सकते हैं। अब इसे हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं ठंडी ठंडी आइस क्यूब के साथ। तो हमने तीन तीन आइस क्यूब ऐड कर दिया है। कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, जितना ज़्यादा आपको ठंडा पीना है या फिर आपको नॉर्मल पीना है। और थोड़ी सी पुदीने की पत्तियाँ भी डाल दिया है। अब आपको जितने गिलास में सर्व करना है सभी गिलास में इस तरीके से सर्व कर लें। ये ठंडी ठंडी रिफ्रेश बेल का शरबत को आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और बहुत ज़्यादा ये पीने में टेस्टी भी लगता है। हर किसी को बेल का शरबत बहुत ज़्यादा पसंद आता है और गर्मियों में इसका सीज़न आता है तो इसे तो एक बार बनाना बनता है। बाहर से कोई भी आए या फिर कोई मेहमान आए, इस बेल के शरबत को आप लोग ज़रूर पिलाइए, तारीफ़ें करते थकेंगे नहीं। और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा बेल का शरबत कैसा लगा। गर्मियों का स्पेशल ड्रिंक बेल का शरबत बनकर रेडी हो चुका है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।